Hello friends, आज मैं अपने kitchen में लेके आई हूँ बहुत ही आसान सी recipe. तो आज हम अपने kitchen में बनाने वाले हैं lauki chana dal ki recipe. बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्थी तरीके से हम इसे बना के तैयार करने वाले हैं बिना किसी मसाले के। दाल चावल खाना तो हर कोई ही पसंद करता है, लेकिन एक बार जिस तरह से मैंने lauki chana dal की बना के recipe तैयार की है ना, आप भी बनाइए। अगर आपके बच्चे जो है ना lauki खाना नहीं पसंद करते हैं तो आप अगर इस तरह से उनको lauki की दाल जो है बना के खिलाएंगे ना, सच में वो बहुत ही चाव और बहुत ही आनंद के साथ इसे खाना पसंद करेंगे। बहुत ही डिलीशियस सी recipe है, बिना किसी मसाले के और बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाने वाली है ये recipe. इसे हम बहुत ही हेल्थी तरीके से बना के तैयार करने वाले हैं। तो आप भी एक बार इस recipe को बनाइए, आपको भी बहुत पसंद आने वाला है। तो चलिए टाइम को बिना बर्बाद किए हुए हम इस recipe को बनाना शुरू करते हैं। Welcome back to my channel. सबसे पहले हमें लेना है lauki. तो यहाँ पे हमने एकदम सॉफ्ट lauki ली है, ये आधा किलो के समथिंग है। तो इसको पहले तो हम छील लेंगे अच्छी तरह से, एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट सब्जी हो चाहे दाल हो, अगर हम एकदम सॉफ्ट lauki की सब्जी या दाल बनाते हैं ना तो बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होता है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया है ना, पहले lauki के छिलके उतार लिए हैं और इसको अब हम क्या करेंगे ना, अच्छी तरह से वॉश भी कर लेंगे और साइड साइड के हिस्से भी कट करके निकाल देंगे। अब इसको हम बारीक बारीक इस तरह से कट कर लेंगे। बारीक भी कट कर सकते हैं, थोड़ा मोटा भी कट कर सकते हैं, लेकिन हम, हम क्या होता है ना, दाल में हम डाल रहे हैं तो थोड़ा क्या होता है, अगर छोटे छोटे पीसेस करेंगे तो बहुत ही आसानी से गल जाएगा। तो आप लोगों से मेरा एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ पहले चैनल को subscribe कर लीजिए, बेल आइकन की घंटी को भी प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी जो भी वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने सारी लौकियों को कुछ इसी तरह से कट कर लिया। lauki में मतलब कि बीज नहीं है, बहुत ही सॉफ्ट lauki यहाँ पे आ, मतलब हमने लिया है। तो अब इसे हम क्या करेंगे, रख देंगे साइड में। अब लेना है हमें chana daal. तो यहाँ पर मैं पाँच से छः लोगों के लिए chana daal बना बना रही हूँ, तो मैं उसी हिसाब से यहाँ पे दाल ले ली हूँ। तो दाल लेने के बाद पहले दाल को तीन चार पानी अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे। वॉश करने के बाद हमें लेना है कुकर। तो यहाँ पर मैंने पाँच लीटर का कुकर लिया है। अब थोड़ा छोटा ही कुकर लेंगे तो भी दाल अच्छी तरह से बन जाएगा। इसमें पहले हम दाल को डाल देंगे। दाल को खूब अच्छी तरह से धुल लेना और इसको चेक भी कर लेना कहीं इसमें कंकड़ तो नहीं है। इसके बाद हमने इसमें कटे हुए डाल दिए हैं lauki. अब यहाँ पर मैंने डाल दिए हैं दो टमाटर, उसको भी बारीक बारीक कट कर लिया और दो ही हमने यहाँ पर ले लिया बारीक बारीक नहीं है, रफ कटे हुए प्याज है, उसे भी हम इसमें डाल देंगे। इसके बाद हम यहाँ पर पाँच छः डाल देंगे हरी मिर्च, उसको बीच में से चीरा लगा लिया। अब यहाँ पर डालेंगे हल्दी, आधा चम्मच हमने यहाँ पर डाल दिया हल्दी पाउडर। उसके बाद हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक।
नमक डालने के बाद अब इसमें हम ऐड कर देंगे पानी। पानी आप अपने हिसाब से डालिए कि दाल आपको कैसा रखना है, मतलब काफ़ी थिक रखना है कि कैसा रखना है। तो अब सारी चीज़ों को हम खूब अच्छी तरह से करेंगे मिक्स। मिक्स करने के बाद अब इसे क्या करना है ना, हम इसको करेंगे कवर। तो यहाँ पर चलिए कुकर को ढक्कन लगा देते हैं। कुकर को कवर करने के बाद अब इसे हम पाँच से छः सीटी तक हम पकाएंगे, क्योंकि चना का दाल थोड़ा पकने में टाइम लगता है, इसलिए पाँच से छः सीटी तक हम इसको पकाएंगे। अगर आप चाहें ना तो चना दाल को बनाने से पहले जो है आधा एक घंटा पहले भिगा के रख देंगे तो चना दाल आपके और भी जल्दी से पक जाएंगे। मैंने चना दाल को पहले से नहीं भिगा के रखा था, इसलिए मैंने इसको पाँच छः सीटी तक इसको पका लिया है। अब इसको थोड़ी देर के लिए हम रख देंगे थोड़ा सा ठंडा होने के लिए। तो यहाँ पर ये देखिए मैंने यहाँ पर इसको रख दिया था। दाल और lauki हमारे बहुत ही अच्छी तरह से पक गए हैं। अब इसको हम अच्छी तरह से मैश कर लेंगे ताकि lauki दाल एकदम अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। अगर आपके पास जिससे घी निकालते हैं ना वो वाली मथनी हो ना तो आप उससे भी मथ सकते हैं। तो यहाँ पर दाल और lauki एकदम बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं। अब इसे हम रख देंगे साइड में। अब हम चलेंगे गैस की तरफ। तो गैस पे हमने रख दिया एक पैन और इसमें हम डालेंगे घी। तो मैं क्या करती हूँ ना, मैं आ, जैसे चने दाल हो या तुअर की दाल हो, मैं उसमें मैं घी से ही तड़का लगाती हूँ। अगर आप चाहें तो यहाँ पर सरसों का तेल भी यूज कर कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे ही घी गर्म हो जाएगा इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच जीरा। उसके बाद हम यहाँ पर डालेंगे आधा चम्मच राई और यहाँ पर डाल देंगे थोड़ा सा हींग। हींग आप अपने हिसाब से डालिए, अगर तेज़ हींग हो तो थोड़ा कम डालिए, ज़्यादा मतलब कि थोड़ा कुछ होता है ना हल्की हींग, मतलब उनका कम खुशबू आता है, तो उसको मैंने यहाँ पर थोड़ा सा डाल दिया। यहाँ उसके बाद हमने यहाँ पर डाल दिया दो साबुत लाल मिर्च। लाल मिर्च को डालकर थोड़ा सा भूनेंगे। उसके बाद हमने यहाँ पर डाल दिया है एक चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट। अगर आप चाहे तो यहाँ पर क्या करिए ना, अदरक और लहसुन को कट करके भी डाल दीजिए। उसके बाद मैंने यहाँ पर डाल दिए है कड़ी के पत्ते। कड़ी के पत्ते का बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है। गैस को अब हम एकदम मतलब जब घी गर्म हो जाएगा ना तो उसको लो फ्लेम पे ही रखेंगे, नहीं तो क्या होता है ना घी में से धुआं धुआं सा निकलने लगता है। अब उसके बाद हमने यहाँ पर डाल दिया है एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च जो है ना तीखा नहीं होता, इससे बस सब्जी में या दाल में कलर अच्छा आता है। गैस को हमने लो फ्लेम पे ही रखा है। अब इसको भी हम थोड़ा सा पंद्रह सेकंड तक कम से कम भून लेंगे। तो आप देख रहे होंगे कितना अच्छा सा कलर आ गया है। अब इसमें हम क्या करेंगे ना, ऐड कर देंगे जो हमने दाल बना के रखा है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, lauki चने की दाल डाल दिया। यहाँ पर मैंने ज़रा सा भी कोई मसाला ऐड नहीं किया है, ना तो धनिया पाउडर ही ऐड किया, ना काली मिर्च, मतलब कुछ भी नहीं डाला है। आप इसको देखिए कितना ही कलरफुल लग रहा है और कितना यम्मी लग रहा है। यहाँ पर हमारे daalkirecipe बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्थी तरीके से बनके हमारे जो है ना दाल यहाँ पे तैयार होंगे। अब सारी दाल को खूब अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। अगर आपको यहाँ पर दाल थोड़ी थिक लग रही हो तो आप यहाँ पर थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं।
तो दाल हमारे यहाँ पर एकदम परफेक्ट है, हमने इसको खूब अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम क्या करेंगे ना, ऊपर से बारीक कटी हुई धनिया डाल देंगे। इससे क्या होगा ना, सब दाल हमारा और भी टेस्टी हो जाएगा और देखने में भी अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर मैंने बारीक कटी हुई धनिया डाल दी है। धनिया डालने के बाद हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। बहुत ही हेल्थी तरीके से, बहुत ही यूनिक तरीके से हमने lauki की दाल की recipe बना के तैयार कर लिया है। बहुत ही टेस्टी बन के तैयार हुआ है। प्लीज़ आप एक बार इस recipe को मेरी तरह से बनाइए, सच में आपको इतना पसंद आने वाला है ये recipe कि आप बार बार इस तरह से बनाना और खाना पसंद करने वाले हैं, बिना किसी मसाले के, और झटपट बन के तैयार भी हो गया है। तो चलिए हम इसको सर्व कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसके साथ खाने के लिए चावल बना रखा है। अब चावल के साथ हम दाल को कर लेंगे सर्व। बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी सी recipe है। जब कभी भी कुछ आपका हल्का फुल्का खाने का मन हो ना, तो जैसे कभी क्या होता है ना, हमें तेल मसाले वाली चीज़ें नहीं खाने का मन होता है और हेल्थी तरीके से मतलब भरपेट खाना भी खाने का मन होता है, तो आप इस तरह से lauki चने की दाल की recipe बनाइए, सच में आपको बहुत पसंद आएगा। अगर आपके बच्चे lauki नहीं खाते हैं ना, वो भी बार बार इसकी डिमांड करने करने वाले हैं कि मुझे lauki दाल खानी है। तो अगर आपको हमारी ये चने lauki दाल की recipe ज़रा सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ video को like करिए, channel को subscribe करिए, बेल आइकन की घंटी को प्रेस करना मत भूलिए, video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और हाँ, recipe आपको हमारी कैसी लगती है कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताया करिए। आपके कमेंट से जो है ना हमें थोड़ी सी साहस मिलती है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए आप सभी को ढेर सारा thank you.